सलमान खान के शो Bigg Boss 17 इस वक्त अखाड़ा बना हुआ है। शो के बाहर जिन कपल्स के प्यार की मिसाल दी जाती थी, वो अब घर में दुश्मनों की तरह लड़ते हुए नजर आ रहे हैं। Aishwarya Sharma और Neil Bhatt लगातार सुर्खियां बटोर रहे हैं। घर के अंदर नील, ऐश्वर्या और विकी जैन अंकिता के बीच भी जमकर विवाद हो रहा है। अपने बिगड़ते रिश्ते को लेकर ऐश्वर्या और नील सोशल मीडिया पर ट्रोल किए जा रहे हैं। इसी बीच Bigg Boss 14 के एक्स कंटेस्टेंट और सिंगर राहुल वैद्य ने नील और ऐश्वर्या पर बहुत ही बड़ा बयान दिया है। Bigg Boss 14 के फर्स्ट रनर अप राहुल वैद्य ने हाल ही में टेली चक्कर से बात करते हुए नील और ऐश्वर्या के रिश्ते पर रिएक्ट किया है। यही नहीं, राहुल ने बताया कि किन गलतियों की वजह से उनकी इमेज खराब हो रही है। राहुल ने कहा, Aishwarya Sharma और Neil Bhatt ने बिग बॉस के घर में आने से पहले पूरी तैयारी कर ली थी। इन्हीं तैयारियों के साथ ही उन्होंने बिग बॉस के घर में कदम रखा, लेकिन अब दोनों की मेहनत पर पानी फिरती हुई नजर आ रही है। बिग बॉस के घर में चीज़ें Aishwarya Sharma और Neil Bhatt के खिलाफ होने लगी है। राहुल वैद्य ने आगे कहा, Aishwarya Sharma और Neil Bhatt अपने झगड़े और विवादों में ही घिर कर रह गए हैं। वो दोनों अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से खुद पर ही कीचड़ उछाल रहे हैं। घर वालों के सामने गेम खेल नहीं पा रहे हैं। एक दूसरे की वजह से होने वाले झगड़े के चलते Aishwarya Sharma और Neil Bhatt अपनी इमेज भी बर्बाद कर रहे हैं। फिलहाल ऐश्वर्या और नील को ये बात समझ नहीं आ रही है। उन्होंने एक दूसरे के साथ देना चाहिए, न कि खिलाफ। उन्हें एक दूसरे का साथ देना चाहिए, न कि खिलाफ। आपका इस स्टोरी पर क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।